Hey everyone, welcome to Practice Mock and welcome to today's class of Editorial Insight. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं। काफ़ी सारे वर्ड्स हैं, ईडियम्स हैं, फ्रेजेस हैं, उन वर्ड्स को जानते हैं, साथ ही उनके सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स भी जानेंगे। एक बहुत अच्छा आर्टिकल है, उसे पढ़ेंगे, समझेंगे और उस आर्टिकल पे बेस्ड बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन है आरसी के, वो भी करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। जो भी एस्पिरेंट्स आज पहली बार क्लास देख रहे हैं उनको मैं बता दूं कि ये सीरीज़ हमने चलाई है जिससे कि आप जैसे एस्पिरेंट जो भी Banking exams को टारगेट करते हैं उनकी reading comprehension and vocabulary strong हो सके, क्योंकि इन सेशन में हम रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के जो articles हैं, जो कि editorial के articles होते हैं, उन्हें काफ़ी अच्छी तरह से पढ़ते हैं, एनालाइज करते हैं, समझते हैं और इन्फॉर्मेशन निकालते हैं। साथ ही उन पर बेस्ड आरसी के क्वेश्चन जो होते हैं वो भी सॉल्व करते हैं। ऑब्जेक्टिव क्या है आपका? Reading comprehension and vocabulary update करना, जिससे आपकी इंग्लिश सेक्शन में मार्क्स बढ़ सके, बूस्ट हो सके और अल्टीमेटली आप एग्जाम क्रैक करके जॉब ले सके। चलिए स्टार्ट करेंगे हम वोकेबुलरी से, और जो पहला वर्ड है हमारा वो है डैम्पेंड। ठीक है, वर्ब की सेकेंड एंड थर्ड फॉर्म है। एज एन एडजेक्टिव भी यूज हो सकती है क्योंकि हम वर्ब की थर्ड फॉर्म को एडजेक्टिव की तरह भी यूज कर सकते हैं। डैम्पेंड का मतलब क्या होता है? किसी भी चीज को कम स्ट्रॉन्ग बनाना, कमजोर करना, उसकी स्ट्रेंथ को घटा देना, हम कहते हैं डैम्पेंड। ठीक है, स्टाइफल भी वही होता है। स्टाइफल का मतलब होता है गला घोट देना। तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, जिसको हम स्ट्रॉन्ग बना रहे हैं, मतलब उसको, उसका देखो एक फिगरेटिव वे में उसका गला घोटना मतलब उसको प्रोग्रेस करने से, उसको आगे बढ़ने से रोकना। ठीक है, तो स्टाइफल्ड का मतलब भी वही होता है, किसी को प्रोग्रेस करने से, किसी को आगे बढ़ने से, किसी को डेवलप होने से रोकना। डिमिनिश्ड कम होना। ठीक है, अब आप किसी को डेवलप होने से रोक रहे हो मतलब उसको स्ट्रांग होने से रोक रहे हो, उसको इंप्रूव होने से रोक रहे हो, इसीलिए स्टाइफल भी इसका सिनोनिम है। और डिमिनिश का तो मतलब ही होता है कम होना। ठीक है, तो ये तो सिनोनिम उसका है। एंटोनिम्स क्या होगा? बढ़ाना, प्रमोट करना, डेवलप करना, हाइटन करना, स्टिमुलेट करना, ठीक है, उसमें और एनर्जी डालना, उसको स्ट्रेंथन करना। सेकेंड वर्ड है शार्प, ये एडजेक्टिव है। अब लास्ट सेशन में हमने शार्प की एक अलग मीनिंग देखी थी जिसका मतलब था वेल ड्रेस्ड, ठीक है, फैशनेबल, चिक, स्टाइलिश। यहाँ पे शार्प का मतलब है बहुत सडन, बहुत रैपिड और लार्ज। हम कहते हैं ना शार्प ग्रोथ, तो ग्रोथ कैसे हुई है? शार्प हुई है, मतलब अभी ऐसे चल रही थी, अचानक से ऊपर चली गई, बहुत फास्ट। ठीक है, तो उसको हम कहते हैं शार्प। सिनोनिम्स क्या है? एक्सट्रीम। एक्सट्रीम किसको कहते हैं? जो बहुत सिवियर हो, बहुत हाई इंटेंसिटी का हो। यहाँ भी उसी तरह से हो रहा है, बहुत रैपिड वे में, बहुत लार्ज, बहुत सडन वे में हो रहा है। ड्रास्टिक, ठीक है, बहुत एक्सट्रीम, बहुत शार्प। अब एंटोनिम क्या होगा? ग्रेजुअल। ग्रेजुअल किसको कहते हैं? जो बहुत स्लो स्लो बढ़ रहा है, बहुत स्लो।
और काफी टाइम लगा रहा है, टाइम भी काफी लगा रहा है और स्लो स्लो हो रहा है, तो ग्रेजुअल है। अब ये शार्प का एंटोनिम कैसे हुआ? शार्प क्या होता है? सडन, ठीक है, अचानक से बढ़ गया। अब ये अचानक से नहीं बढ़ रहा, ये बहुत धीरे धीरे ऊपर, मतलब बहुत टाइम लगा के बढ़ रहा है, इसलिए ये एंटोनिम है। स्टेडी, अब स्टेडी भी इसका एंटोनिम कैसे, क्योंकि क्या होता है, ये जो शार्प होता है मतलब सडन रैपिड होता है, बहुत तेजी से बहुत बड़े स्केल पे होता है। स्टेडी मतलब एक सेम लेवल पे हो रहा है, ना तो वो सडन है, ना रैपिड है, ना लार्ज है, तो ये दोनों वर्ड इसके एंटोनिम हो गए। वेट, वेट है हमारा नाउन, और इसका क्या मतलब होता है? इंपॉर्टेंस, किसी चीज़ की इंपॉर्टेंस कितनी है, किसी चीज़ का रेलेवेंस कितना है, इन्फ्लुएंस कितना है, स्ट्रेंथ कितना है, आ, किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में वो कितना रेलेवेंट है, कितना इंपॉर्टेंट है, उसको हम कहते हैं वेट। अब एक तो वेट आपको पता होगा, वजन को हम कहते हैं, ठीक है, आप आ, कितना, आपका वेट कितना है, तो ये तो बहुत कॉमन मीनिंग है। आज जो हम वेट की मीनिंग सीखेंगे वो है इंपॉर्टेंस, रेलेवेंस या फिर स्ट्रेंथ। सिनोनिम्स बेयरिंग, बेयरिंग भी होता है रेलेवेंट कितना है, रेलेवेंस क्या है उसकी, इंपॉर्टेंस क्या है उसकी, और रेलेवेंस तो रेलेवेंस होता ही है, कितना वो अप्रोप्रिएट है, ठीक है, कितना कनेक्टेड है किसी सिचुएशन से। एंटोनिम्स क्या होगा? ट्रिवियलिटी, अनइम्पॉर्टेंट, इनसिग्निफिकेंट, इनकॉन्सिक्वेंशियल है, ठीक है, इनसिग्निफिकेंट है, इनसिग्निफिकेंस को कहेंगे हम वेट का एंटोनिम। ओके, फोर्थ है ईज, ठीक है, ईज क्या है? वर्ब है, वर्ब की कौन सी फॉर्म है? बेस फॉर्म है, जो हम प्लूरल सब्जेक्ट्स के साथ लगाते हैं वो वाली फॉर्म है। तो ईज का मतलब क्या होता है? किसी चीज को सिवियर कम, किसी चीज की सिवियरिटी को कम कर देना है, किसी को less severe, less difficult, less unpleasant, less painful बनाना। कोई ऐसी चीज है जो बहुत डिफिकल्ट है, उसकी डिफिकल्टी आपने कम कर दी, बहुत पेनफुल है, उस, उसका पेन का जो लेवल है वो कम कर दिया, कोई अनप्लेजेंट है तो उसके अनप्लेजेंटनेस को कम कर दिया, तो उसे हम कहते हैं ईज करना। और क्या कहते हैं? टेम्पर करना। टेम्पर भी वही होता है, कम करना, ठीक है, टेपर करना, मॉडरेट करना, इन दोनों का ही मतलब होता है सिविरिटी, इंटेंसिटी, पावर, डिफिकल्टी में कमी लाना। एंटोनिम्स क्या होगा? इंटेंसिफाई करना, उसको और स्ट्रेंथ दे देना, पावर दे देना कि उसकी सिविरिटी, इंटेंसिटी बढ़ जाए काफ़ी। ऑगमेंट करना, ऑगमेंट मतलब ऐड करना, ठीक है, उसकी स्ट्रेंथ में ऐड कर रहे हो आप, उसकी इंटेंसिटी में ऐड कर रहे हो। फिफ्थ, डेबिलिटेटिंग, ये वर्ब की आईएनजी फॉर्म है और ये एडजेक्टिव की तरह भी यूज हो जाती है, क्योंकि हम वर्ब की जो पास्ट पार्टिसिपल ईडी वाली फॉर्म होती है, थर्ड फॉर्म, और जो आईएनजी वाली फॉर्म होती है, इन दोनों फॉर्म्स को हम एज एडजेक्टिव यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो डेबिलिटेटिंग का मतलब क्या होता है? मेकिंग समबडीज बॉडी और माइंड वीकर। ऐसी कोई चीज जो आपके माइंड को, आपके बॉडी को वीक करे, कमजोर करे, उसको हम कहते हैं डेबिलिटेटिंग। इनोवेटिंग भी वही होता है, ये किससे बना है? इनोवेट से बना है। इनर्वेट का मतलब ही होता है टू वीकेन, कमजोर करना, ठीक है। क्रिपलिंग, क्रिपल, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? वीकेन करना।
ठीक है, तो ये इनोवेटिंग है, क्रिपलिंग है, ठीक है, ये दोनों ही सिनोनिम्स है डेबिलिटेटिंग के। एंटोनिम्स क्या है? रिजुविनेटिंग, वापस से उसमें एनर्जी डालना, उसको स्ट्रॉन्ग बनाना, ठीक है, इन्विगोरेटिंग, उसको कॉन्फिडेंट बनाना है, स्ट्रॉन्ग बनाना, तो ये दोनों एंटोनिम्स है। सैप वर्ब की सेकेंड एंड थर्ड फॉर्म, मतलब कि किसी को ग्रेजुअली वीकन करना या डिस्ट्रॉय करना, धीरे धीरे ओवर टाइम आपने किसी चीज़ को या किसी ने किसी चीज़ को वीकन कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया, तो उसको हम कहते हैं सैप्ड, ठीक है। सिनोनिम्स एटेन्यूएटेड, अब अटेन्यूएटेड का मतलब क्या होता है? किसी की वैल्यू में कमी करना, किसी की आ, किसी चीज़ को वीकन करना। कॉन्ट्रैक्ट भी वही होता है, वीकन होना, ठीक है, साइज में कम होना, इंटेंसिटी में कम होना। एंटोनिम्स बटरेस, स्ट्रॉन्ग बनना या स्ट्रॉन्ग करना। बटरेस काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है और बोल्स्टर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है, दोनों का मतलब ही होता है टू मेक स्ट्रॉन्ग, ठीक है। तो ये दोनों वर्ड्स का मतलब होता है स्ट्रॉन्ग करना, और इन तीनों वर्ड्स का मतलब होता है वीक करना। जितने भी वर्ड्स हैं जो अभी तक हमने किए हैं या बाकी की क्लासेस में जितने भी वर्ड्स किए हैं, वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्ड्स भी, सिनोनिम्स भी। सिनोनिम्स भी मैंने वैसे ही लिए हैं जो आपके इम्पोर्ट एग्जाम में देखने को मिलते हैं, प्री एग्जाम में देखने को मिलते हैं, वो क्या वाले क्वेश्चंस में या मेंस एग्जाम में मिलते हैं या आरसी में जो वर्ड्स यूज होते हैं, इसलिए ये सेशन आपके लिए और इंपॉर्टेंट हो जाता है अटेंड करना। सेवन है ट्रैक्शन। ट्रैक्शन क्या होता है? ये एक नाउन है, इसका मतलब होता है मोमेंटम, प्रोग्रेस, पॉपुलैरिटी, एक्सेप्टेंस, ठीक है। किस हद तक किसी चीज़ को पॉपुलैरिटी मिल रही है, सपोर्ट मिल रहा है, मोमेंटम उसकी स्पीड किस हद तक बढ़ रही है, ठीक है, उसे कितना एक्सेप्ट किया जा रहा है, उसको हम ट्रैक्शन कहते हैं, ठीक है। हम एक होता है फ्रेज गेन ट्रैक्शन, ठीक है, काफ़ी कॉमन है, gain G A I N traction. इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ की पॉपुलैरिटी में इंक्रीज हो रही है, ठीक है, that thing is gaining popularity, gaining acceptance, लोग उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं या फिर उसका मोमेंटम बढ़ रहा है, ठीक है, जिस स्पीड से वो हो रहा है वो इंक्रीज हो रहा है, उसमें प्रोग्रेस हो रहा है। एंटोनिम्स क्या होगा? डिनायल, uh, लोग उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे, डिनाई कर दे रहे हैं, उसमें कोई प्रोग्रेस नहीं हो रहा है, उसकी पॉपुलैरिटी नहीं बढ़ रही है। एप्रीहेंशन, डाउट है उस चीज़ को लेके, वरी है उस चीज़ को लेके, तो जब डाउट एंड वरी आती है तो कोई भी उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करता है, तो वो चीज़ पॉपुलर नहीं होती है, वो चीज़ आगे नहीं बढ़ती है, प्रोग्रेस नहीं होता है। तो इन दोनों वर्ड्स इसीलिए इस अट्रैक्शन के एंटोनिम्स हैं। It is scorching, it is an adjective, मतलब वेरी हॉट। सुना होगा आपने फ्रेज स्कॉचिंग समर, मतलब ऐसा समर की ऐसी डे जो बहुत गर्म हो, वेरी हॉट, स्वेल्टरिंग, सल्ट्री, दोनों का ही मतलब होता है very hot. Hot in an uncomfortable way, इतना हॉट है, इतना गर्म है कि आपको अनकंफर्टेबल फील हो रहा है, आप पूरे तरह से स्वेट कर रहे हो, आप सांस नहीं ले पा रहे हो, उस तरह का हॉट। तो स्कॉचिंग, स्वेल्टरिंग और सल्ट्री वैसे हॉट को कन्वे करते हैं। एंटोनिम्स क्या है? अब जो हॉट है उसका एंटोनिम क्या होगा? जो हॉट नहीं वो कोल्ड है, frigid, chilly, very cold, extremely cold, ठीक। डिप्रेसिंग वर्ब की आईएनजी फॉर्म है, ठीक है। अब डिप्रेस करना क्या होता है? एक तो हो गया कि किसी के कॉन्फिडेंस में कमी करना, किसी को होपलेस करना, ठीक है। एक डिप्रेशन वर्ड आपने सुना होगा, कोई अगर डिप्रेशन में होता है आ, उसको क्या होता है, उसको सिचुएशन से कोई होप नहीं मिलता है, वो अपना कॉन्फिडेंस लूज लूज कर चुका होता है, डिफीट उसने एक्सेप्ट कर लिया होता है। तो उसी कॉन्टेक्स्ट में डिप्रेस, अगर हम किसी चीज़ को डिप्रेस करता है कोई चीज़, तो मतलब उसमें कमी लाता है, ठीक है, उसके लेवल में, उसके अमाउंट में कमी लाता है, लोअर करता है उसके लेवल को, अमाउंट को। सिनोनिम्स डिमिनिशिंग, लेसनिंग, दोनों का मतलब होता है कमी करना, ठीक। एंटोनिम्स बढ़ाना, इन्हांसिंग, बूस्टिंग, इन्हांस करना, बूस्ट करना मतलब बढ़ाना। टेंथ वर्ड क्या है? कॉन्टेम्पोरेनियस। कॉन्टेम्पोरेनियस एडजेक्टिव है, मतलब ऐसी कोई चीज़ जो साथ में हो रही है या साथ में एग्जिस्ट करती है, उसका वजूद है दो चीज़ों का साथ में, तो उसको हम कहते हैं कॉन्टेम्पोरेनियस। कॉन्करेंट भी कहते हैं उसको, कॉन्टेम्पोरेरी भी कहते हैं, मतलब साथ में कोई चीज़ हो रही है, उसी टाइम पे हो रही है, ठीक है। एंटोनिम्स प्रीसीडिंग, फॉलोइंग। अब देखो जो साथ में नहीं हो रही है वो या तो आगे होगी या पीछे होगी, जो पीछे हो रही है उसको प्रीसीडिंग कहते हैं, जो आगे हो रही है उसे फॉलोइंग कहते हैं। डिसकंसर्टिंग एडजेक्टिव, मतलब making someone feel uncertain, uncomfortable और वरीड। किसी को कोई अगर डिसकंसर्टिंग हम किसको कहते हैं? ऐसी कोई चीज़ जो आपको वरी दे रही है, चिंतित कर रही है, आपको चिंता दे रही है, एंग्जाइटी क्रिएट कर रही है, टेंशन क्रिएट कर रही है, परेशान कर रही है, उस चीज़ को हम डिसकंसर्टिंग कहते हैं। पर्टर्बिंग एंड अनसेटलिंग भी इसके सिनोनिम्स है, सेम मीनिंग है। एंग्जाइटी क्रिएट करना, वरी क्रिएट करना, ठीक है, एप्रीहेंशन क्रिएट करना। एंटोनिम्स हार्टनिंग, ठीक है, होप देना। हार्टनिंग मतलब क्या होता है? हार्ट से रिलेटेड है, मतलब होप से कि हो आपको कोई होप दे रहा है, कॉन्फिडेंट कर रहा है, आपको होपफुल बना रहा है, इनकरेज कर रहा है, तो वो हार्टनिंग है। रीअश्योरिंग कर रहा है, रीअश्योर कर रहा है मतलब आपको दिलासा दे रहा है, आपको बता रहा है कि नहीं सब कुछ सही है, ठीक है, तो आप में कॉन्फिडेंस आ रहा है, आप हैप्पी हो रहे हो, तो ये दोनों वर्ड्स उसके एंटोनिम्स हैं। आउटलुक किसी चीज़ के फ्यूचर को कहते हैं, आगे जाके वो उसका फ्यूचर क्या होगा, उसका फ्यूचर सिचुएशन क्या होगा, वो आउटलुक होता है। प्रॉस्पेक्ट भी वही होता है, फ्यूचर में क्या होने वाला है उससे रिलेटेड। प्रोग्नोसिस भी सेम होता है, क्या होने वाला है फ्यूचर सिचुएशन उस चीज़ का। अब एंटोनिम्स क्या होगा? देखो ये दो वर्ड है, आउटलुक, ये तीन वर्ड्स, आउटलुक और प्रॉस्पेक्ट, प्रोग्नोसिस, ये बताते हैं कि फ्यूचर में क्या होने वाला है, बट वो किसमें रहता है? प्रोबेबिलिटी में रहता है, पॉसिबिलिटी होती है। अब एंटोनिम क्या होगा? जो चीज़ पॉसिबल है मतलब उसके होने ना होने दोनों का इक्वल चांसेस होता है। अब अपोजिट क्या होगा? या तो वो सर्टेन हो जाए या तो इम्पॉसिबल हो जाए। इसीलिए सर्टेनिटी एंड इम्प्रोबेबिलिटी मतलब इम्पॉसिबिलिटी इसके एंटोनिम्स हैं। थर्ड इन इज टेम। टेम करना मतलब किसी चीज़ को कम करना कि वो ईजी हो जाए कंट्रोल करने के लिए। कर्ब करना, ठीक है, लिमिट करना, कंट्रोल करना, रेस्ट्रेन करना सिनोनिम्स है। एंटोनिम्स इंकरेज करना उसको कि और हो, और ज़्यादा हो, और ज़्यादा बढ़े, वो प्रमोट करे उसको, प्रमोट करना उसको और ज़्यादा बढ़ने में उसको हेल्प करना, ठीक है। तो ये तो हो गया वोकेबुलरी जो वर्ड्स थे। अब आते हैं ईडियम्स एंड फ्रेजेस पे। तो पहला है सिल्वर लाइनिंग। मतलब सिल्वर लाइनिंग किसको कहते हैं? एक बहुत ही डिफिकल्ट सिचुएशन है, बहुत ही अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है, उसमें या उससे आपको कोई अच्छी चीज़ मिले, उस अच्छी चीज़ को क्या कहते हैं? Silver lining. And advantage that comes from a difficult और अनप्लेजेंट सिचुएशन। किसी डिफिकल्ट या किसी अनप्लेजेंट सिचुएशन से अगर आपको कोई एडवांटेज मिल रहा है, उस एडवांटेज को हम सिल्वर लाइनिंग कहते हैं, ठीक। हैव योर वर्क और टास्क कट आउट। अब ये ईडियम दो तरह से लिखा जाता है, या तो have your work cut out लिखा होता है कुछ कुछ जगह, कुछ कुछ जगह होता है have your task cut out. दोनों का मतलब एक ही होता है कि कोई बहुत डिफिकल्ट चीज़ है जो आपको करनी है, to have something very difficult to do. Can ill afford. अब कैन इल अफोर्ड बहुत कॉमन फ्रेज है, बहुत बार editorials में, पैसेजेस में यूज होता है। इसका मतलब होता है कि अब कैन इल अफोर्ड का मतलब कि तुम वो चीज़ नहीं कर सकते, कोई है या आप हो या मैं हूँ, मैं वो चीज़ नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि अगर मैं करता हूँ तो फिर उससे मुझे कुछ डिसएडवांटेज मिलेगा। If you can ill afford to do something it will cause problems for you if you do it. मतलब अगर आप वो करते हो तो आपके लिए डिसएडवांटेजियस होगा, प्रॉब्लमेटिक होगा, प्रॉब्लम्स क्रिएट होगा आपके लिए, तो उसको हम कहते हैं कैन इल अफोर्ड। जैसे I can ill afford to miss my bus. अब अगर मैं यहाँ पे कह रहा हूँ कि I can ill afford to miss my bus, मतलब कि आई कैन इल अफोर्ड मतलब कि मैं नहीं कर सकता, मैं अपना बस मिस नहीं कर सकता, क्योंकि अगर मैंने मिस कर दिया तो वो मेरे लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देगा। तो इस तरह से ये यूज होता है। सेवनटीन, ड्रॉप योर गार्ड, काफ़ी इजी और काफ़ी कॉमन ईडियम है। ड्रॉप योर गार्ड का मतलब होता है अपना गार्ड क्या होता है, आपका डिफेंस, ठीक है, आपने उसको ड्रॉप कर दिया, अब आप वल्नरेबल हो। कहने का क्या मतलब है कि आप केयरफुल नहीं हो अब, ठीक है, तो आपके लिए रिस्क इंक्रीज हो गया है, डेंजर्स इंक्रीज हो गया है, डिफिकल्टी इंक्रीज हो गया है, क्योंकि आपने जो गार्ड था, जो आप केयरफुल हो, केयरफुल थे, जो शील्ड आपने बना रखी थी वो आपने अब गिरा दी। तो ये हमने वर्ड्स, ईडियम्स एंड फ्रेजेस कर लिए। अब हम रीड करने वाले हैं आर्टिकल को। आर्टिकल किस पे? Election overhang on economic activity. Economic activity पे है आज का आर्टिकल। इलेक्शन के बाद जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है उसको देख के। Inflation remains a concern. Inflation जो है वो अभी भी एक कंसर्न बना हुआ है, एक चिंता का विषय बना हुआ है। एज प्राइस प्रेशर, जो प्राइस का प्रेशर है, मतलब प्राइस जो इंक्रीज हो रहा है, Broaden beyond food, broaden मतलब बढ़ गया, किसके फूड से आगे बढ़ गया, मतलब अब सिर्फ फूड को अफेक्ट नहीं कर रहा है इन्फ्लेशन, बाकी चीज़ों को भी अफेक्ट कर रहा है। तो चलिए देखते हैं, पहले आप रीड करोगे, ठीक है, फिर हम और आप साथ में मिलकर समझेंगे क्या कह रहा है ये आर्टिकल। तो यहाँ पे आप, अ, पैसेज को पॉज करके रीड कर लेना पहले। चलो, production in India's eight core infrastructure sectors remain largely dampened. ठीक है, प्रोडक्शन जो है, जो मैन्युफैक्चरिंग है, चीज़ों को जो मैन्युफैक्चर करने की जो एक्टिविटी होती है, कहाँ पे इंडिया का जो एट कोर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर है वो कैसा रहा, लार्जली डैम्पेंड, मतलब बहुत कम रहा, बहुत रिड्यूस्ड रहा, कमी रही उसमें। By the impact of a slow down in state spending on public works in June. और ये किसके वजह से हुआ है, ये जो कमी हुई है प्रोडक्शन में, इसका वजह क्या है, जो स्लो डाउन हुआ है, जो कमी हुई है स्टेट स्पेंडिंग, जो स्टेट्स हैं और जो स्पेंडिंग कर रहे हैं उसमें कमी हुई है, किसकी स्पेंडिंग में, जो पब्लिक वर्क्स में जून में। तो स्टेट्स ने जो पब्लिक वर्क्स हुए जून में उस पर जो कम स्पेंड किया, जिस स्पेंडिंग जो कम की, उसके वजह से ये जो प्रोडक्शन है इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर्स में, जो एट कोर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर्स हैं, उसमें कमी देखी गई है। When the general election ended in the early part of the month, और इसी जून में जनरल इलेक्शन भी खत्म हुआ था, जिसके क्या हुआ था, leading to the formation of a new government at the centre, और इससे जो, गवर्नमेंट, एक नई गवर्नमेंट बनी थी सेंटर पे। The heat waves that had impacted a wide range of economic activity in the country's no-, uh, northern and western parts in May. अब जो हीट वेव्स चल रहे हैं, ठीक है, जिन्होंने इम्पैक्ट कर दिया था, अफेक्ट कर दिया था, किस चीज़ को अफेक्ट किया था, wide range of economic activity. Wide range का मतलब बहुत सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज को हीट वेव्स ने अफेक्ट कर दिया था, ठीक है, किस, कहाँ पे, कंट्री के नॉर्दर्न और वेस्टर्न पार्ट्स में मई में एक्सटेंडेड इनटू जून, मतलब मई में जो किया था ये हीट वेव्स जून में भी कंटिन्यू रहे, adding to the overall slow down in industrial production. और इससे क्या हुआ कि इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन पहले से ही स्लो था। क्यों स्लो था? क्योंकि स्टेट की स्पेंडिंग कम थी पब्लिक वर्क्स में, ठीक है, तो इस, स्टेट की स्पेंडिंग कम थी पब्लिक वर्क्स में जून में, तो एक तो उससे स्लो, अ, कमी थी प्रोडक्शन में। अब हीट वेव्स जिन्होंने ऑलरेडी इकोनॉमिक एक्टिविटी को इम्पैक्ट कर दिया था, अफेक्ट कर दिया था कंट्री के नॉर्दर्न और वेस्टर्न पार्ट्स में मई में, वो हीट वेव्स जून में भी कंटिन्यू रहे और उससे क्या हुआ, जो प्रोडक्ट, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है वो और स्लो हो गया। Provisional data on the index of eight core industries ICI released by the Commerce and Industry Ministry on July 31, जो, अ, प्रोविजनल डेटा है, मतलब जो अभी, अभी का डेटा है, प्रोविजनल मतलब प्रेजेंट, ठीक है, अभी का जो डेटा आया है कहाँ से, किस पे, जो index of eight core industries ICI है, जिसको रिलीज किसने किया है, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री ने किया है जुलाई 31 को, शो ये दिखाता है कि output in 5 of the sectors suffered Either sharp deceleration in growth, कि वो ये दिखा रहा है कि जो फाइव सेक्टर्स है, इन एट में से जो फाइव सेक्टर्स है उसमें जो आउटपुट है, जो प्रोडक्शन है, मैन्युफैक्चरिंग है, ठीक है, वो या तो बहुत शार्पली नीचे गिरी है। डेक्सेलरेशन का मतलब क्या होता है? डीएक्सेलरेशन मतलब कमी होना, पीछे जाना, मतलब रिडक्शन हुआ है, बहुत शार्प, बहुत सडन, बहुत लार्ज रिडक्शन हुआ है या तो ग्रोथ में, या फिर contracted from the year earlier period, या फिर जो पहले का जो पीरियड था उसके कंपैरिजन में वो और कम हो गए हैं। Resulting in overall core sector growth slowing to a 20 month low of 4%। और इससे रिजल्ट क्या हुआ कि जो कोर सेक्टर का ग्रोथ था उसमें एक ओवरऑल स्लो डाउन आ गया, ओवरऑल कमी आ गई। जो कमी क्या है, 20 मंथ लो, मतलब 20 मंथ में ऐसी कमी नहीं देखी गई थी, वैसी कमी आ गई है जो कि है 4% की। While the output of refinery products, which at 28% has the heaviest weight on the ICI, अब जो रिफाइनरी प्रोडक्ट्स का आउटपुट है which at 20% has the heaviest weight on the ICI, मतलब जिसका 28% शेयर है आईसीआई में और सबसे ज़्यादा वेट मतलब कि इन्फ्लुएंस, इंपॉर्टेंस है, contracted year on year for the first time, मतलब पहली बार ये ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कमी हुई इसमें, ठीक है, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स के आउटपुट में फर्स्ट टाइम इन फाइव मंथ्स, पहली पाँच मंथ में पहली बार, एंड श्रैंक बाय 1.5% और 1.5% से रिड्यूस हो गया, कमी हो गई, घट गया। Electricity generated generation decline by 3.6% from May's all time high level. अब इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन है वो भी डिक्लाइन हो गई, उसमें भी कमी आ गई, कितनी, 3.6% की। किसके कंपैरिजन में, मई में जब ऑल टाइम हाई था, मतलब मई में इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन सबसे ज़्यादा हो रहा था, उसमें भी कमी आ गई है 3.6% में, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बता रहा है ऑथर, पहले तो उसने ये बताया कि जो एट कोर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर है, ठीक है, उसमें प्रोडक्शन में कमी रही, प्रोडक्शन कम रहा। क्यों? क्योंकि एक तो स्टेट्स ने जो पब्लिक वर्क्स है उसमें स्पेंडिंग कम की, जून में कम स्पेंड किया। फिर सेकेंडरी, एक ये तो पहला रीज़न था। पहला रीज़न क्या था कि स्टेट ने स्पेंड कम किया, state spending was low in June, ठीक है। तो पहला रीज़न क्या था कि स्टेट की स्पेंडिंग जून में कम थी। सेकेंड रीज़न था हीट वेव्स। हीट वेव्स जो मई में ऑलरेडी कंट्री के नॉर्थर्न एंड वेस्टर्न पार्ट्स को अफेक्ट कर गए थे, वहाँ की इकोनॉमिक एक्टिविटी को अफेक्ट कर गए थे, वो हीट वेव्स जून में भी एक्सटेंड हो गए, मतलब जून में भी कंटिन्यू हो गए। उससे क्या हुआ, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन था वो और स्लो हो गया, ठीक है। फिर वहाँ पे डेटा दिया है यहाँ पे ऑथर ने, जहाँ पे बताया है कि फाइव सेक्टर में बहुत ज़्यादा शार्प कमी देखी गई है, रिडक्शन देखा गया, डेक्सलरेशन देखा गया है या और कॉन्ट्रैक्शन देखा गया है ईयर अर्लियर पीरियड पे, जिससे क्या हुआ है कि ओवरऑल कोर सेक्टर, ये जो पाँच सेक्टर्स में जो कमी आई है उससे जो ओवरऑल सेक्टर है कोर सेक्टर, वो उसमें रिडक्शन आ गया है, ठीक है। फिर यहाँ पे उसने और बताया कि कैसे आ, हाँ ओवरऑल कितना आया है? फोर परसेंट का आया है, जो कि ट्वेंटी मंथ बीस मंथ में सबसे लो है फोर परसेंट तो फोर परसेंट ओवरऑल है। उसके बाद उसने बताया कि रिफाइनरी प्रोडक्ट्स में कितना आया है। आ, वो भी कॉन्ट्रैक्ट हो गया ठीक है 1.5 परसेंट से वो घट गया है रिफाइनरी प्रोडक्ट्स में आउटपुट और इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन भी 3.5 परसेंट से घट गया है ठीक है जो कि मई में ऑल टाइम हाई पे था इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन मई में ऑल टाइम हाई पे था यहाँ पे वो घट गया है 3.6 परसेंट से। तो ये था पहला पैराग्राफ का। बात है सेकंड पैराग्राफ पे यहाँ पे आप पॉज करके रीड कर लेना फिर आगे देखते हैं। The Y O Y year on year expansion in the key electricity sector, जो ईयर ऑन ईयर एक्सपेंशन है, जो हर साल जो बढ़त है की इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में, which has the second heaviest weight of over 20%. First सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस किसका था? रिफाइनरी प्रोडक्ट्स के आउटपुट का था, ठीक है। सेकंड नंबर पे कौन है? सेकंड में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस किसका है? वो है इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर का, 20% का है। तो ये इलेक्ट्रिक सेक्टर इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में जो ईयर ऑन ईयर एक्सपेंशन था, जो हर साल जो बढ़त देखने को मिलती थी, almost half in pace to 7.7%, ये आधी हो गई। ये जो बढ़त हो रही, जो इंक्रीज हो रहा था, ये आधा हो गया, हाफ हो गया, ठीक है। मई में कितना था? 13.7% था, अब कितना हो गया है? 7.7%। As the start of monsoon rains in some parts of the country helped ease power demand. और ये कम क्यों हुआ है? क्योंकि जो मानसून रेन्स स्टार्ट हो गए हैं कुछ पार्ट्स ऑफ कंट्री में, उससे पावर डिमांड ईज हो गया है, पावर डिमांड कम हो गया है, तो इलेक्ट्रिसिटी में भी कमी आ गई है, इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में भी कमी आ गई है, वो ऑलमोस्ट 13.7% से हाफ होके 7.7% हो गया है। However, June's debilitating heat waves, जून में जो डेबिलिटेटिंग हीट वेव्स थे, मतलब ऐसे हीट वेव्स थे जो लोगों को कमजोर कर दे रहे थे, which the India uh, Meteorological Department pegged at a 14 year high. और जो हीट वेव्स थे ये 14 14 साल में जितने भी हीट वेव्स आए हैं उन सब में सबसे एक्सट्रीम थे ये हीट वेव्स। 14 ईयर हाई पे पेग किया है इंडिया का meteorological department. Sap demand for steel. अब ये जो हीट वेव्स थे जून में, इन्होंने क्या किया, स्टील की डिमांड थी उसको सैप कर दिया, उसमें कमी ला दी, ठीक है। As construction activity struggled to regain traction amid the scorching temperatures. अब क्या हुआ, डिमांड स्टील की कम क्यों हो गई? क्योंकि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी था, ठीक है, उसमें ट्रैक्शन नहीं आया। Construction activity struggle to regain traction, construction activity फिर से उसमें ग्रोथ नहीं आई, फिर से उसमें मोमेंटम स्पीड देखने को नहीं मिला, क्योंकि इतना ज़्यादा हीट ही था, हीट वेव्स इतने हाई थे, 14 ईयर हाई थे कि उतने गर्मी में कौन कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी में पार्टेक करेगा, कौन करेगा कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज उतनी गर्मी में, उतने स्कॉर्चिंग टेम्परेचर, इतने जो वेरी हॉट टेम्परेचर में कौन करेगा कंस्ट्रक्शन का काम। तो कोई अगर कंस्ट्रक्शन का काम कर ही नहीं रहा था तो स्टील का जो डिमांड होता है कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी में, अब जब कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी ही नहीं हो रही है तो स्टील का डिमांड भी फुलफिल नहीं होगा, तो स्टील का डिमांड भी फुलफिल नहीं होता, तो स्टील का डिमांड भी कम हो गया। और उसका रीजन भी क्या था, जून में जो हीट वेव्स आए थे वो।
Steel output slid 4% from the preceding month, पिछले मंथ के कंपैरिजन में, प्रीसीडिंग मतलब पिछला, तो पिछले मंथ के कंपैरिजन में स्टील का आउटपुट 4% स्लिड हो गया, घट गया। Depressing the year on year growth to just 2.7% following May 6.8% pace. इससे क्या हुआ, जो ईयर ऑन ईयर ग्रोथ है स्टील की वो 2.7% पे आ गई, जो कि मई में 6.8% पे थी। Coal offer the silver lining. अब कोल से सिल्वर लाइनिंग, अभी देखो सिल्वर लाइनिंग का मतलब क्या होता है, जो एक बहुत डिफिकल्ट सिचुएशन चल रहा है उसमें कुछ अच्छी चीज़ हो जाए, कोई एडवांटेज हो जाए। अभी तक ऑथर ने क्या कहा है, सिर्फ रिडक्शन की बात की है, कैसे प्रोडक्शन कमी, प्रोडक्शन में कमी आ गई है, एट कोड इंफ्रास्ट्रक्चर में ओवरऑल प्रोडक्शन कमी आ गई है, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स की आउटपुट में कमी आ गई है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में कमी आ गई है, फिर स्टील स्ट्रगल कर रहा है उसमें कमी आ गई है। लेकिन सिल्वर लाइनिंग क्या है, वो कोल से आ रहा है, मतलब कोल में बढ़त हुई होगी, इंक्रीज हुआ होगा। As output growth accelerated to 14.8% in June. जून में जो कोल का आउटपुट था वो बढ़ गया, कितना, 14.8% हो गया, जो कि मई में कितना था, 10.2% था। ठीक, तो यहाँ पे क्या है, ऑथर ने पहले तो कंटिन्यू किया, ठीक है, रिडक्शन की ही बात की, इलेक्ट्रिसिटी की में रिडक्शन की बात की, जिसका रीज़न उसने बताया कि मानसून रेन्स की वजह से कुछ पार्ट्स में डिमांड कम हो गई है, जिससे इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर में रिडक्शन आई है। सेकंड की जो जून के हीट वेव्स थे उसने लोगों को इतना कमज़ोर कर दिया, कोई का, काम करना चाहता ही नहीं था उतने गर्मी में, जो कि वैलिड पॉइंट भी है कि उतनी स्कॉर्चिंग टेम्परेचर्स में क्यों कोई काम करेगा। उससे जो स्टील था, जो कि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ में काम आता था, उस स्टील का भी डिमांड कम हो गया, जिससे स्टील का आउटपुट 4% घट गया as comparison to preceding month, और ईयर ऑन ईयर ग्रोथ भी घट गया, 2.7% हो गया, जो कि मई में 6.8% था। लेकिन इतना कुछ जो घट रहा है उसमें कोल ने थोड़ी सिल्वर लाइनिंग ऑफर की, कोल में इंक्रीज देखने को मिला, कितना इंक्रीज, वो बढ़ के 10.2% से बढ़ के 14.8% हो गया। एक बार आप यहाँ पे पॉज करके रीड कर लेना, ठीक है। चलो, The more contemporaneous private survey based HSBC India Manufacturing Purchasing Managers Index, okay, जो अभी की जो कॉन्टेम्पोरेनियस जो अभी जो चल रहा है साथ में ही क्या चल रहा है, private survey based HSBC India का कोई एक इंडेक्स है and manufacturing purchasing managers index PMI, ये तो अच्छी बात है, पीएमआई ही हम इसको कहेंगे, ठीक है। तो पीएमआई जुलाई का जो आया है appears to signal that manufacturing activity at a broader level Eased marginally last month. उसने ये सिग्नल दिया है, ये इंडिकेट किया, ये शो किया है, डेमोन्स्ट्रेट किया, दिखाया है, बताया है हमें कि जो मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी है ब्रॉडर लेवल पे, मतलब अगर हम ओवरऑल देखें मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी को तो ईज्ड है, वो कमी हुई है। उसमें कितनी कमी हुई है? मार्जिनली, मतलब थोड़ी सी। मार्जिनली का मतलब क्या होता है? To a very small extent, मतलब काफी कम वो बता रहा है कमी हुई है, ठीक है, लास्ट मंथ, पिछले मंथ में। Slightly softer increases in new orders and output resulted in July's PMI easing to, uh, 58.1 from 58.3 in June. The survey of purchasing managers at about 400 manufacturing manufacturers by S&P Global shows. अब एक और सर्वे किया है S&P Global ने, उसने ये जो बताया, क्या बताया कि जो स्लाइटली सॉफ्टर इंक्रीज हुआ, मतलब उतना ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुआ, जो कम कम एक्सटेंट में जो इंक्रीज हुआ ऑर्डर्स में और आउटपुट में, उसका रिजल्ट क्या हुआ कि जुलाई का जो पीएमआई था, ये, अ, परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स, ये 58.3 जो जून में था उससे घट के 58.1 पे आ गया। ठीक है, ये जो सर्वे हुआ है परचेजिंग मैनेजर्स का, जिसने 400 मैन्युफैक्चरर्स पे सर्वे किया है S&P Global का, वो ये शो करता है। However, more than the marginal slowing in manufacturing activity, the PMI survey's truly disconcerting finding is that a significant strengthening in input cost led manufacturers to raise selling prices at the steepest rate in almost 11 years. ठीक है, अभी इतना बड़ा सेंटेंस है, इसको बड़ा सेंटेंस तो क्या होगा, हम लोग तोड़ तोड़ के पढ़ेंगे। ठीक है, हाउएवर फिर भी, मतलब इससे हाउएवर क्या करता है, कॉन्ट्रैक्शन शो करता है, कॉन्ट्रास्ट शो करता है, कॉन्ट्राडिक्शन शो करता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा था कि थोड़ा सा कमी हुई है, 58.3 से 58.1 आ गया है। ठीक है, क्योंकि ऑर्डर्स एंड आउटपुट में ही कमी हुई है। फिर भी जो मार्जिनल स्लोइंग हुई है, जो ये मार्जिनल जो स्लो हुआ है मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी में, ठीक है, इस ये इससे ज़्यादा चिंता करने वाली बात ये है, ठीक है, डिस्कंसर्टिंग फाइंडिंग, जो चिंता करने वाली बात जो फाइंडिंग हुई है, जो बात पता चली है, वो ये है कि जो सिग्निफिकेंट स्ट्रेंथनिंग हुई है इनपुट कॉस्ट में, सिग्निफिकेंट स्ट्रेंथनिंग इनपुट कॉस्ट में मतलब significant strengthening in input cost का मतलब क्या है कि इनपुट कॉस्ट जो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरर्स को जो पैसा लगता है रॉ मटेरियल्स को लेने में, उसको, उस, उससे प्रोड्यूस करने में, उसके कॉस्ट में इंक्रीज हुई है, इंक्रीज हुआ है। ठीक है, इससे क्या हुआ है कि मैन्युफैक्चरर्स ने रेज कर दिया सेलिंग प्राइस, जो प्राइस है जिस पे वो अपना प्रोडक्ट्स बेचते हैं उसको बढ़ा दिया। कितना बढ़ा दिया है? At the steepest rate. Steepest मतलब लार्जेस्ट, सबसे ज्यादा, शार्पेस्ट मतलब सबसे ज्यादा 11 इयर्स में, इन ऑलमोस्ट 11 इयर्स मतलब 11 साल में सबसे ज्यादा अपना सेलिंग प्राइस बढ़ा दिया है मैन्युफैक्चरर्स ने। क्यों? क्योंकि इनपुट कॉस्ट जो है, जो कॉस्ट उनको लग रहा है चीज़ें खरीदने में और मैन्युफैक्चर करने में, उससे वो बढ़ गया है। ठीक है, With goods producers reporting having paid more for coal, packaging, paper, rubber and steel. अब जो गुड्स प्रोड्यूसर्स है, जो मैन्युफैक्चरर्स है, जो ये चीज़ें बनाते हैं, ये क्या बोल रहे हैं कि हमने ज़्यादा पैसा पे किया है कोल में, पैकेजिंग में, पेपर में, रबर में, स्टील में, ठीक है। अब ये बता रहे तो the outlook for broader inflation both at the wholesale and retail levels, जो अभी जो इन्फ्लेशन का जो आउटलुक है कि इन्फ्लेशन फ्यूचर में कैसा होने वाला है, क्या होगा इन्फ्लेशन को लेके, होलसेल और रिटेल लेवल्स पे is far from reassuring. Far from का मतलब होता है नेगेटिव सेंस में कि होगा ही नहीं, रीअश्योरिंग होगा ही नहीं, is not reassuring हम इसको बोलेंगे। फार फ्रॉम का मतलब क्या होता है, नॉट, ठीक है, कि रीअश्योरिंग नहीं है मतलब वो होपफुल नहीं है, मतलब इन्फ्लेशन कहीं जा नहीं रहा, ठीक है। तो रीअश्योरिंग क्या होता है, लोगों को कॉन्फिडेंस देता है, बट अगर कह रहा है कि फार फ्रॉम रीअश्योरिंग मतलब कि जो आउटलुक है, जो फ्यूचर सिचुएशन है इन्फ्लेशन का, वो लोगों को होप नहीं देगा, कॉन्फिडेंस नहीं देगा, मतलब कि क्या होगा, इन्फ्लेशन रहेगा, ठीक है। The Reserve Bank of India's monetary policy committee, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी है, which will meet, जो मिलेंगी, to review its interest rate stance this week, जो अपना उनका इंटरेस्ट रेट है उसको और फिर से रिव्यू करने के लिए इस week, has its task cut out. Has its task cut out मतलब कि जो मॉनेटरी पॉलिसी कमिटी है उनके पास एक बहुत डिफिकल्ट चीज़ है, डिफिकल्ट टास्क है करने को। With clear signs that price pressures are broadening beyond food, clear signs है, indications है, सबको दिख रहा है कि जो प्राइस प्रेशर, जो प्राइस जो बढ़ रहा है, इन्फ्लेशन है, वो फूड के पार पड़े जा रहा है, मतलब फूड के साथ साथ सब चीज़ों को अफेक्ट कर रहा है। Policy makers can ill afford to drop their guard. Ill afford मतलब कि वो कर ही नहीं सकते, क्या नहीं कर सकते policy makers, drop their guard, careless रह सकते, वो केयरलेस रह ही नहीं सकते हैं, हम उनको केयरफुल रहना होगा। In the battle to tame inflation, जो लड़ाई है इन्फ्लेशन को रोकने की, उसमें वो बिल्कुल भी अपना गार्ड ड्रॉप नहीं कर सकते, बिल्कुल भी वो केयरलेस नहीं रह सकते हैं, ठीक है। और यही जो वर्क है टू टेम इन्फ्लेशन, ये वो बहुत डिफिकल्ट वर्ड है, जिस वर्क है जिसके लिए has its task cut out use किया गया। तो ये था आपका पूरा editorial का पैसेज, ठीक है। अगर हम टोन की बात करें तो टोन एक तो इंफॉर्मेटिव होगा क्योंकि इंफॉर्मेशन तो काफ़ी दिया है ऑथर ने, साथ में एनालिटिकल भी है क्योंकि उसने एनालाइज भी किया सिचुएशन को, पूरा देखा है, समझा है, बताया कि कैसे क्या होने वाला है, क्या होगा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की मॉनेटरी पॉलिसी के लिए कितना डिफिकल्ट काम है, क्या करना है उन्हें, ठीक है, सब कुछ उसने एनालाइज भी किया साथ साथ में। पीएमआई क्या शो कर रहा है, डिस्कसर्टिंग फाइंडिंग क्या है, ठीक है। तो इंफॉर्मेटिव भी है प्लस एनालिटिकल भी है टोन। अब आते हैं क्वेश्चंस पे, पहले क्वेश्चंस आप कर लोगे फिर साथ में करते हैं। एक तो ये, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला।
What was the main reason for the slowdown in India's eight core infrastructure sectors in June? जो जून में जो इंडिया के एट कोर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में जो स्लो डाउन हुआ उसका मेन रीज़न क्या था? ठीक है, हमने पढ़ा है मेन रीज़न, आर्टिकल हमने पढ़ा है क्या था मेन रीज़न। एक तो था कि स्टेट की स्पेंडिंग कम हो गई थी, सेकंड क्या था heat waves, and increase in state spending on public works. Increase हो गया था, स्टेट ने ज़्यादा स्पेंड किया था पब्लिक वर्क्स में, नहीं ज़्यादा नहीं कम किया था spend. The impact of debilitating heat waves, ठीक है, इम्पैक्ट था डेबिलिटेटिंग हीट वेव्स का, तो चलो उसको हम लेके चलेंगे कि हाँ हीट वेव्स की वजह से तो हुआ था प्रोडक्शन कम। और decrease in the output of steel, देखो डिक्रीज हुआ था स्टील के आउटपुट में, लेकिन वो रीज़न नहीं था मेन। इंडिया के एट कोर इंफ्रास्ट्रक्चर जो जून में हुआ था वो इसका मेन रीज़न नहीं था स्लो डाउन का, ठीक है, तो ये तो गलत हो गया क्योंकि ऑथर ने तो बहुत बाद में कहा है इसकी बात कि स्टील में भी कमी आई है, क्यों? क्योंकि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी नहीं हो रहा है, ठीक है। फिर क्या, slow down in state spending on public works and heat waves. अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ हीट वेव्स की बात की गई है, लेकिन हमें पता है दो रीजंस थे। एक तो स्टेट का स्पेंडिंग कम हो गया था जो कि यहाँ पे लिखा है slow down in state spending on public works, और हीट वेव्स, तो दोनों ही दिया है तो इसको ही लेंगे, ये गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें दोनों ही दे रखा है। The start of monsoon rain in some part of the country, monsoon rains के स्टार्ट से ये स्लो डाउन नहीं आया था, उससे इलेक्ट्रिसिटी में आया था, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एक सेक्टर की बात हुई, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर की बात हुई, पर वो किसका पूछ रहा है कि एट कोर इंफ्रास्ट्रक्चर में क्यों आया था मेन रीजन, तो वो यही था slow down in state spending on public works and heat waves. According to PMI survey, what was the significant finding about manufacturers cost? Manufacturing cost को लेके क्या सिग्निफिकेंट फाइंडिंग थी पीएमआई सर्वे को लेके? तो हमने क्या था कि मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट क्या था, वो बढ़ गया था उनका कॉस्ट, क्योंकि उनको कोल के लिए, पैकेजिंग के लिए, ठीक है, रबर के लिए ज़्यादा पैसे लग रहे थे। तो increase in selling prices, increase in manufacturing activity, reduction in output, decline in wholesale inflation, decrease in new orders, ठीक है। तो क्या हुआ था, चूंकि उनका कॉस्ट बढ़ गया था तो उन्होंने सेलिंग प्राइस बढ़ा दिया था, तो increase in selling price correct answer होगा। मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी में इंक्रीज नहीं हुआ था, नहीं बताया गया है। डिक्रीज नहीं, न्यू ऑर्डर तो डिस्कस ही नहीं हुआ है, आउटपुट में रिडक्शन हुआ नहीं हुआ था, और डिक्लाइन होलसेल इन्फ्लेशन में नहीं हुआ था। उन्होंने मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट को में क्या लिखा था, कॉस्ट को लेके उन्होंने सेलिंग प्राइस इंक्रीज कर दिया था, ठीक है। How did the year-on-year growth of electricity generation in June compare to that in May and what contributed to this change? तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन हुआ है जून में, ठीक है, वो मई के कंपैरिजन में कैसा था और जो चेंज हुआ है उसका रीज़न क्या है। तो देखो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन कम हो गई थी क्योंकि मानसून के रेन्स हो रहे थे, तो इंक्रीज वाला तो नहीं होगा, सेम भी नहीं होगा, इंक्रीज भी नहीं होगा क्योंकि डिक्रीज हो गया था। डिक्रीज क्यों हुआ था? क्योंकि मानसून रेन स्टार्ट हो गया था, इसलिए डिक्रीज नहीं हुआ था कि स्टेट ने स्पेंडिंग कम कर दी थी। तो आंसर क्या हो गया, B.
अब ये वाले क्वेश्चन का आंसर आप खुद से दोगे, ठीक है, कमेंट बॉक्स में आंसर दे देना। आर्टिकल आपने पढ़ लिया तो ये काफ़ी ईजी हो जाएगा आपके लिए ये आंसर करना। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, एक और आर्टिकल लेंगे काफ़ी इंटरेस्टिंग सा, उसको पढ़ेंगे, एनालाइज करेंगे, क्वेश्चंस करेंगे उस पर बेस्ड, साथ ही वोकेबलरी के वर्ड्स, ईडियम्स, फ्रेजेस सब सीखेंगे। आ, कोई अगर आपके पास सजेशन है, कोई और आपके पास कोई डाउट है, ठीक है, या किसी भी सेशन को लेके, तो आप मुझसे शेयर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में। ओके, तो अब मैं मिलूंगा नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you and have a nice day.